जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें ही होती है सफलता, जो वक्त और हालात पे रोया नहीं करते। हेलो एंड welcome friends, स्वागत है आपके अपने YouTube channel online GK GS classes में। तो फ्रेंड्स, हम लोगों का काफिला जो है, यानी online GK GS classes का जो काफिला बहुत ही आगे बढ़ चुका है। हम लोगों के जो टॉपिक्स हैं जीके जीएस, उससे रिलेटेड वीडियोस जो हैं आपको ऑनलाइन उपलब्ध कराया जा रहा है YouTube channel online GK GS classes पे। तो फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है साइंस से है। साइंस से जो है टॉपिक कि विटामिन और उसके रासायनिक नाम को कैसे याद किया जाए। तो अगर आपको मेरे वीडियोस जो हैं आप तक पहुंचती रहे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरे वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे आपके दोस्त भी, दोस्त तक भी मेरा वीडियो जो है पहुंच सके। सो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, देखिए ये विटामिन्स हैं। विटामिन्स जो हैं लगभग छः होते हैं। Vitamin B one, B two वो जो है अलग होते हैं, लेकिन प्रमुख रूप से विटामिन जो है छः होते हैं। Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। तो इन विटामिन्स का जो है रासायनिक नाम होता है। एग्जाम में यही पूछा जाता है कि विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है। ये रेटिनॉल ए दिया हुआ रहेगा और तीन जो है अदर ऑप्शन दिया हुआ रहेगा। इसी प्रकार से पूछा जाता है क्वेश्चन कि विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है और चार ऑप्शन दिए रहेंगे और आपको जो है उसे सॉल्व करना है। तो इसी के ऊपर जो है हमने एक ट्रिक बनाया है कि विटामिनों का जो रासायनिक नाम होता है उसे हम लोग कैसे याद करेंगे। तो देखिए, विटामिन ए का जो है रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है, विटामिन बी का रासायनिक नाम थायमीन होता है, विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है, विटामिन डी का जो रासायनिक नाम होता है वो कैल्सीफेरॉल होता है और विटामिन ई का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल, विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्विनोन। सो गाइस, आज हम आपके लिए गजब का ट्रिक लेके आए हैं। उस ट्रिक से जो है आप रासायनिक नाम को मात्र दो से तीन मिनट के अंदर जो है आप याद कर सकते हैं। तो ट्रिक क्या है, आइए देखते हैं। तो मेरा ट्रिक देखिए क्या है। रथ पर एक टॉफी है, गजब का ट्रिक है, आप लोगों को जो है मन में इसे दो से तीन बार जो है रिवाइज करना है। तो रिवाइज करना है कैसे कि रथ पर एक टॉफ़ी है, रथ पर एक टॉफ़ी है, रथ पर, मन में ऐसे ही जो है बोलते रहना है कि रथ पर एक टॉफ़ी है, रथ पर एक टॉफ़ी है। और देखिए इस र से अर्थ होता है रेटिनॉल, थ से थायमीन, प जो है यहाँ पे हाइड यानी साइलेंट है, इसको जो है सेंटेंस बनाने के लिए यहाँ पर जो पर को दिया गया है। फिर देखिए ए का मतलब एस्कॉर्बिक एसिड और फिर यहाँ क का मतलब कैलिस्फेरॉल जो विटामिन डी का रासायनिक नाम है। फिर टो यानी कि टोकोफेरॉल और फी यानी कि फिलोक्विनोन। तो हमें अब आशा नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आपको जो है ये ट्रिक और उसके साथ विटामिन्स का जो रासायनिक नाम होता है आपको एकदम याद हो गया होगा। सो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मैं एक बार फिर आपसे कहना चाहता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आपको किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और आप अपने दोस्तों के साथ भी मेरे वीडियो को शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त जो हैं इस ट्रिक के बारे में जान सकें। सो गाइस, वीडियो देखने के लिए थैंक यू.